Hello friends, welcome back to mechanic study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप आईटीआई किया हो या आईटीआई में fitter, Turner, machinist, welder और plumber जैसी हमारा जो टेक्निकल ट्रेड है, उन ट्रेडों में से अगर कोई भी ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं तो हमारे ये चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ नीचे जो दिया गया बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दे, ताकि हम आगे जो भी अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमारा जो 1000 MCQ सीरीज चल रहा था उसका पार्ट 4 वीडियो को आज हम डिस्कशन करेंगे। लगभग हम लास्ट 3 क्लास में 46 नंबर क्वेश्चन तक डिस्कशन किया था, उसके आगे क्वेश्चन को इस वीडियो में हम आज डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो हमारे को कमेंट माध्यम से भी बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले यहाँ पे 47 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which material is use to protect slip gauge from rust. Question में पूछा गया कि स्लीव गेज को जंग से बचाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। क्या वो ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है या फिर वैक्स का इस्तेमाल किया जाता है या फिर किरोसिन का इस्तेमाल किया जाता है या फिर पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, petroleum jelly. जो स्लीव गेज होता है उसको जब भी हम इस्तेमाल करते हैं, वो इस्तेमाल करने के बाद इसे बॉक्स में हम स्टोरेज करते हैं और स्टोरेज करने के टाइम पे हम थोड़ा बहुत इसको क्रोमोजोम लेदर से उसको क्लीन करके उसके ऊपर थोड़ा बहुत इस तरह हमारा पेट्रोलियम जेली को प्लोटेबल करके इसके अंदर भर्ती किया जाता है, ताकि ये आगे स्टोरेज होने के बाद इसमें कोई भी रस्ट ना आए। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन 48 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the advantages of weighing nut. Weighing nut का उपयोग कहाँ किया जाता है। क्वेश्चन में पूछा गया कि जो वाइंग नट होता है उसका इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है। क्या वो कोच बिल्डिंग वर्क के लिए यूज किया जाता है या फिर हैवी ड्यूटी असेंबली वर्क के लिए इस वाइंग नट का इस्तेमाल किया जाता है या फिर loosening and tightening without wrench के लिए किया जाता है। क्या वो विथआउट रिंच से हम हाथ के जरिए से लूजिंग और टाइटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर ऑप्शन नंबर डी में दिया गया प्रोवाइड डेकोरेटिव अपीयरेंस, क्या वो सजावटी उपस्थिति को प्रदान के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number C, loosening and tightening without wrench. जो वाइंग नट होता है, वाइंग नट देखने के लिए कुछ इस तरह के होता है, इसका दोनों सिरों पर दोनों वाइंग होता है। ये दोनों वाइंग को हम फिंगर के जरिए से, हाथ से फिंगर के जरिए से उसको आसानी से लूजिंग और टाइटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है बिना कोई रिंच के सहारे से। जो वाइंग नट होता है वो जनरली हमारा हेक्सा फ्रेम की सिर पर और वाइंग जो हैंड वाइस होता है उसमें देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया 49 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of key. जो यहाँ पे एक फिगर दिया गया है, ये फिगर में एक की है, इस की का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछा गया। क्या वो टेपर सन की होता है या फिर फ्लैट सेडल की है या फिर ऑप्शन नंबर सी में दिया गया पैरेलल सन की है या फिर होलो सैडल की है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A taper shunt key. जो यहाँ पे जो फिगर दिया गया ये जो की है, ये की का नाम होता है टेपर सन की। वो दिखने के लिए कुछ रेक्टेंगुलर शेप का इस तरह की होता है। इसका आगे और पीछे इस तरह की रेक्टेंगुलर शेप का होता है और बॉटम सरफेस पैरेलल होता है। और जो टॉप सेक्शन होता है ये इस तरह की टेपर होता है। इसका जो टेपर दिया जाता है वो वन इस टू हंड्रेड में दिया होता है। और इसको जब भी हम कोई भी शाफ्ट में फिक्स करते हैं उस शाफ्ट में थोड़ा बहुत इस तरह की क्यू दे के ग्रुप दे के इसको इस की को फिट किया जाता है। जनरली ये जो की होता है इसको लाइट टॉर्क पावर ट्रांसमिशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे डिस्कशन करेंगे fifty number question. Fifty number question में पूछा गया कि what is the name of the heat treatment process for reheating the hardened steel to temperature below 400 degree Celsius followed by cooling. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि 400 डिग्री से नीचे तापमान पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करके फिर ठंडा करने के लिए किया गया उष्मा अपसार का प्रक्रिया का नाम क्या है। सपोज एक हार्डनेड स्टील हम लिया है, उस हार्डनेड स्टील को 400 डिग्री सेल्सियस से बिलो बोलते तो 400 डिग्री सेल्सियस से हम कम, कम तापमान से उसको गर्म किया और उसको धीरे धीरे ठंडा किया, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? क्या वो एनेलिंग प्रोसेस होता है या फिर हार्डनिंग प्रोसेस होता है या फिर टेम्परिंग प्रोसेस होता है या फिर नॉर्मलाइजिंग? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा टेम्परिंग। ये जो टेम्परिंग प्रोसेस होता है, इस टेम्परिंग प्रोसेस से हम कोई भी स्टील को उसका जो हमारा लोअर क्रिटिकल पॉइंट होता है उसमें कम तापमान से हम इसको गर्म करते हैं। लगभग जो हम टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं उनमें से कोई भी स्टील हो तो 180 डिग्री से 650 डिग्री, ये तो उसका मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर है और डिफरेंट डिफरेंट स्टील के लिए वो पर्टिकुलर स्टैंडर्ड का टेम्परेचर भी रहता है। तो इस तापमान पर हम कोई भी स्टील को गर्म करते और उसको धीरे-धीरे हवा में उसको ठंडा करते, तो उस प्रोसेस को हम टेम्परिंग प्रोसेस बोलते। तो यहाँ पे जो हार्डनेड स्टील दिया गया था वो हार्डनेड स्टील के लिए हम 400 डिग्री सेल्सियस का तापमान पर उसको गर्म करते और उसको धीरे-धीरे ठंडा करते, उस प्रक्रिया को हम बोलते टेम्परिंग। जब भी हम टेम्परिंग प्रोसेस करते, कोई भी मटेरियल उसको हार्डनिंग करने के बाद वो ज़्यादा से ज़्यादा ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी आ गया तो हम उस ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी को रिकवरी करने के लिए हम टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं, जिसमें हमारा जो ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी कम हो जाता है और उसमें टफनेस प्रॉपर्टी आ जाता है। ये जनरली हम कटिंग टूल के लिए इस टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं, क्योंकि वो कटिंग टूल का लाइफ को इंक्रीज करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 51 number question, 51 number question में पूछा गया कि which special file is used for narrow work. तो संकीर्ण कार्य के लिए किस विशेष फाइल का उपयोग किया जाता है? क्या वो पिलर फाइल होता है या फिर स्क्वायर फाइल होता है या फिर डेड नट फाइल होता है या फिर स्विच बटन फाइल होता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि कोई भी नैरो वर्क, इस तरह की कोई भी यहाँ पे फिगर दिया गया, इस तरह की कोई भी नैरो वर्क बोल तो कोई भी स्क्वायर पीस में एक स्लॉट बनाया, उसको इंटरनल स्लॉट बनाया हो, इस तरह की स्लॉट बनाए, इस स्लॉट को हम फाइलिंग करना हो विथआउट रिजेक्शन के, तो इसके लिए हम जो फाइल इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे जो C option sorry A option में दिया गया पिलर फाइल, इस फाइल को हम इस्तेमाल करते हैं। ये जो पिलर फाइल होता है ये देखने के लिए हैंड फाइल की तरह होता है, जिसको हम सेफ हेड्स फाइल की बोलते हैं। देखने के लिए सेम इसका जो पैरेलल सेक्शन जो टिप से लेकर हिल तक वो संपूर्ण पैरेलल होता है, इसमें कोई भी टेपर नहीं होता है। बट जो हमारा हैंड सेफ हेड्स फाइल हुआ हैंड फाइल होता है, इसमें दोनों साइड पर टीथ नहीं कटा होता है, बट इसमें टीथ कटा होता है। ये जो देखने के लिए उस तरह की बहुत थिकनेस में भी कम होता है, ये नैरो स्लॉट के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था इसका राइट आंसर हो जाएगा पिलर फाइल। नैरो वर्क के लिए हम जनरली पिलर फाइल का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 52 नंबर क्वेश्चन। 52 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि why slot are provide in slotted castle nut. जो स्लॉटेड कैस्टल नट होता है उसमें स्लॉट क्यों प्रोवाइड किया जाता है? टू फिक्स स्प्लिट पिन या फिर गुड अपीयरेंस के लिए या फिर reduce the weight of nut, क्या वो नट का वजन को कम करने के लिए उसमें स्लॉट कट किया जाता है, या फिर easy to removal and fixment, क्या वो उस नट को हम इजीली फिक्सिंग और रिमूव करने के लिए उसमें स्लॉट काटा जाता है। तो मेन पर्पज़ होता क्या है कि जो हमारा स्लॉटेड कैस्टल नट होता है वो दिखने के लिए कुछ इस तरह के होता है। स्लॉटेड नट और लॉक कैस्टल नट में थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है। इस तरह की अगर उभरा हुआ सेक्शन ऊपर को आए तो उसको हम बोलते हैं, ये पूरा नट को बोलते हैं हम कैस्टल नट बोलते हैं। और जो इस तरह की उभरा हुआ नट सेक्शन अगर ऊपर में ना होए, इसमें ही स्लॉट कटा हो तो उसको हम बोलते हैं स्लॉटेड नट। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में पूछा गया था कैस्टल नट, जो कैस्टल नट इसको हम बोलते हैं कैस्टल नट, ये जो है कैस्टल नट का फिगर, इसमें जो स्लॉट कटा होता है इसमें एक जो स्प्लिट पिन होता है, इस तरह की जो स्प्लिट पिन होता है, इसको स्प्लिट पिन को हम इसमें फिक्स करने के लिए इस स्लॉट के अंदर इस तरह की फिक्स करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन दिया गया था option number A to fix split pin, slotted जो कैस्टल नट होता है उसमें जो स्लॉट जो कटा होता है इसमें स्प्लिट पिन को फिक्स करने के लिए उसमें स्लॉट कटा होता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 53 नंबर क्वेश्चन। 53 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of the limit gauge. तो यहाँ पे एक गॉज का फिगर दिया गया है, इस गॉज का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछा गया। क्या वो प्लेन रिंग गज है, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया प्लेन रिंग गज, बी में दिया गया टेपर प्लग गज, सी में दिया गया प्रोग्रेसिव प्लग गज और डी में दिया गया डबल एंडेड प्लग गज। तो इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोग्रेसिव प्लग गज। ये जो फिगर में जो गज दिया गया है इसका नाम होता है प्रोग्रेसिव प्लग गज। जो प्रोग्रेसिव प्लग गज होता है इसका गो इंड और नो गो इंड ये दोनों सिरा एक ही सिरा पे होता है, तो इसलिए हम इसको प्रोग्रेसिव प्लग गज बोलते हैं। अगर ये दोनों दूसरी तरफ होते हैं तो इसको हम प्लग गज बोल के जनरल पर्पज के लिए डबल एंडेड प्लग गज बोल के बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे 54 नंबर क्वेश्चन, 54 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of the gauge. यहाँ पे एक गॉज का फिगर दिया गया है, इस गॉज का नाम क्या है? क्या वो रिंग गज है या फिर प्लग गज होता है या फिर टेपर रिंग गज होता है या फिर टेपर प्लग गज होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये जो फिगर दिया गया है इस गज का नाम होता है रिंग गज। जो ये जो रिंग गज होता है इसका इस्तेमाल कोई भी डायामीटर, इसका तो कि सिलेंडर वर्क पीस हो उसका एक्सटर्नल डायमीटर को चेक करना है तो हम इस, इसके लिए इस तरह की रिंग गज का इस्तेमाल करते हैं। जनरली ये जो रिंग गज होता है इसको हम मास प्रोडक्शन में कोई भी एक ही स्टैंडर्ड का जॉब को चेक करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 53 नंबर क्वेश्चन, 53 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of gauge. यहाँ पे फिगर में एक गॉज का फिगर दिया गया, इस गॉज का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछा गया। क्या वो पिच गज होता है या फिर एंगल गज है या फिर फिलर गज है या फिर रेडियस गज। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ये जो गॉज दिया गया इसका नाम होता है रेडियस गॉज, जो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ये जो रेडियस गॉज होता है इसको हम कोई भी एक्सटर्नल हो या फिर इंटरनल रेडियस हो उसके लिए चेकिंग के लिए हम इस तरह की रेडियस गॉज का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे fifty seven six number question, fifty six number question में पूछा गया कि what is the instrument use to measuring external diameter accuracy. बोले तो क्वेश्चन में पूछा गया कि बाहरी व्यास को मापने के लिए किस प्रकार का उपयोग का, किस प्रकार की उपकरण का उपयोग किया जाता है। क्या वो वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल किया जाता है या फिर आउटसाइड कैलिपर का इस्तेमाल किया जाता है या फिर पैरेलल लेग कैलिपर का इस्तेमाल किया जाता है या फिर पेयर ऑफ स्पेशल जो यूजिंग स्लिप गज का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A vernier caliper. यहाँ पे बी ऑप्शन में भी करेक्ट हो सकता है बट ये उतना एक्यूरेटली उस एक्सटर्नल डायमीटर को मेजर नहीं कर सकता है। बट वर्नियर कैलिपर कोई भी शेप का जॉब हो तो उसका एक्सटर्नल शेप का डायमीटर या फिर कोई भी डायमेंशन होता है तो उसको हम वर्नियर कैलिपर के माध्यम से हम एक्यूरेटली मेजर कर सकते हैं। लाइक लगभग इस तरह के एक बोल्ट हो, अगर ये इस तरह के बोल्ट हो तो उसका डायमीटर और इस तरह के जो हेड का शेप है उसको हम इजीली एक वर्नियर कैलिपर से मेजरिंग कर सकते हैं। बट वो जो हमारा कैलिपर होता है आउटसाइड कैलिपर होता है उसमें इतने इजी तरह से हम मेजर कर नहीं सकते। तो यहाँ पे हमारा बी ए ऑप्शन जो दिया गया था वर्नियर कैलिपर वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 57 नंबर, 57 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which material is used Wash the lapping plate after charging. बोल तो क्वेश्चन में पूछा गया कि ऐसा कौन सी पदार्थ है जो लेपिंग प्लेट होता है वो चार्जिंग के बाद उस लेपिंग प्लेट को क्लीन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्या वो ऑयल को इस्तेमाल किया जाता है या फिर किरोसिन का इस्तेमाल किया जाता है या फिर कूलेंट ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है या फिर पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो लेपिंग प्लेट होता है उस लेपिंग प्लेट को हम इस्तेमाल करने के बाद इस तरह की एक लेपिंग किया जाता है। ये जो लेपिंग प्रोसेस होता है इसमें छोटे छोटे एब्रेसिव पार्टिकल का चार्जिंग किया जाता है। इस चार्जिंग करने के बाद उस प्लेट को जब भी हम क्लीन करते हैं उस क्लीन करने के लिए हम किरोसिन का इस्तेमाल करते हैं। इस तो यहाँ पे जो 57 नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका राइट आंसर हो जाएगा option number B kerosene. Next यहाँ पे 58 नंबर क्वेश्चन, 58 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which, which gauge is use to check the gap between the mating part. बोले तो क्वेश्चन में पूछा गया कि दो मेटिंग पार्ट है, इस तरह की जो मेटिंग पार्ट है उस गैप को हम चेक करने के लिए किस तरह की गॉज का इस्तेमाल करते हैं। क्या वो स्लिप गॉज होता है या फिर प्लग गॉज होता है या फिर फिलर गॉज होता है या फिर रेडियस गॉज होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फिलर गॉज। तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो फिलर गॉज दिखने के लिए कुछ इस तरह के होता है, दो मैचिंग पार्ट होता है, इस तरह की दो मैचिंग पार्ट है। उस दोनों मैचिंग पार्ट जो गैप होता है उसको मेजर करने के लिए हम इस तरह के प्रेसिशन इंस्ट्रूमेंट स्लिप गॉज का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 59 नंबर क्वेश्चन। 59 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि why the tempering process carried out in steel. जो टेम्परिंग प्रोसेस होता है उस टेम्परिंग प्रोसेस को स्टील मेटल के लिए क्यों इस्तेमाल किया जाता है। क्या वो टू एडिंग कटिंग एबिलिटी, क्या वो काटने की क्षमता को बढ़ाने के लिए टेम्परिंग प्रोसेस किया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर बी में दिया गया to relieve internal stress and strain, क्या वो उस स्टील का स्ट्रेस और स्ट्रेन जो उसमें स्ट्रेस और जो तनाव होता है उसको दूर करने के लिए हम टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं, या फिर रिफाइन द ग्रेन स्ट्रक्चर, क्या वो स्टील का ग्रेन स्ट्रक्चर को रिफाइन करने के लिए टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं, या फिर रेगुलेट द हार्डनेस टफनेस, क्या वो उस स्टील का हार्डनेस को रेगुलेट करके उसमें टफनेस प्रॉपर्टी को इंक्रीमेंट के लिए टेम्परिंग किया जाता है। तो मैं इसका पिछले वाला क्वेश्चन में भी डिस्कशन किया था, जो टेम्परिंग प्रोसेस होता है वो lower critical point of steel से नीचे से उसको गर्म किया जाता है, लगभग 180 डिग्री से 650 डिग्री तक कोई भी स्टील को इसमें गर्म किया जाता है। तो ये जो 180 डिग्री मिनिमम टेम्परेचर होता है और ये 650 डिग्री ये मैक्सिमम टेम्परेचर होता है। जो हमारा lower critical point of temperature होता है वो 730 डिग्री सेल्सियस होता है। ये 730 डिग्री से कोई भी स्टील हो तो उसको वो पिघलने शुरू हो जाता है। तो ये जो टेम्परिंग प्रोसेस होता है ये 730 डिग्री टेम्परेचर से बिलो लगभग 180 डिग्री से 650 डिग्री सेल्सियस तक किया जाता है। तो इसका मेन पर्पज होता है क्या कि कोई भी मेटल वो जब भी हम हार्डनेट करते हैं उसमें अगर ज़्यादा हार्डनेट प्रॉपर्टी आ जाए तो वो मेटल जब भी हम कटिंग टूल बनाते हैं वो टूटने का चांसेस रहता है। तो उस टूटने की जो चांसेस है उसको कम करने के लिए, उसको उस स्टील का स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए हम टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन तो दिया गया था option of D to regulate hardness and toughness, बोले तो जो टेम्परिंग प्रोसेस होता है ये टेम्परिंग प्रोसेस से कोई भी स्टील हो तो उसको हार्डनेस प्रॉपर्टी को हम रिड्यूस करके उसमें टफनेस प्रॉपर्टी को इंक्रीज करते हैं और उसका स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं और उसके वजह से उस स्टील का जो भी कटिंग टूल होता है उसका लाइफ ही इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया sixty number question. Sixty number question में पूछा गया कि which type of metal screw useful for self tapping on the hard और ब्रिटल मटेरियल। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कठोर या भंगुर सामग्री पर स्व टेपिंग के लिए किस प्रकार की मेटल स्क्रू का उपयोग किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन दिया गया है, पहला ऑप्शन है self pacing screw, B option दिया गया thread cutting screw, C option में दिया गया थ्रेड फॉर्मिंग स्क्रू और डी ऑप्शन में दिया गया हामा ड्राइव स्क्रू। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा thread cutting screw, B option यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसके ऊपर थोड़ा बहुत हम डिस्कशन करेंगे। जो हमारा जो टेपिंग स्क्रू होता है, जो कि सेल्फ टेपिंग स्क्रू होता है, कुछ इस तरह की होता है। जो सेल्फ टेपिंग स्क्रू होता है वो तीन तरह की होता है। वो होता है एक thread forming type of screw होता है और सेकंड जो होता है वो होता है thread cutting type of screw होता है और थर्ड जो होता है thread pressing and self tapping की तरह होता है। ये जो सेल्फ टेपिंग स्क्रू होता है, जो कोई भी हार्ड मेटल हो उस हार्ड मेटल को जो हम कोई भी स्क्रू यूज़ करते हैं, इसके लिए हम यूज़ करते हैं थ्रेड कटिंग टाइप, जो इस तरह की कुछ स्क्रू होता है जो कि कोई भी हार्ड वुड हो या फिर हार्ड प्लास्टिक हो या फिर हार्ड सीट मेटल हो, तो उसके लिए हम thread cutting type of screw use करते हैं। ये thread cutting type of screw क्या करता है कि जैसे कि हम टेप से जब भी कोई भी थ्रेड बनाता है, इस तरह ये स्क्रू भी थ्रेड बनाता है, इस तरह हमारा चिप्स निकलता है। उसके लिए हम जो ऑप्शन में दिया गया था थ्रेड कटिंग स्क्रू, ये राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे डिस्कशन करेंगे next question sixty one number. Sixty one question में पूछा गया कि what is the name of gauge. तो यहाँ पे एक गॉज का फिगर दिया गया है, ये गॉज का नाम क्या है? क्या वो प्लेन स्नैप गॉज है या फिर थ्रेड स्नैप गॉज है या थ्रेड पीच गॉज है या फिर एडजस्टेबल स्नैप गॉज। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये जो फिगर में जो गॉज दिया गया है इसका नाम होता है एडजस्टेबल स्नैप गॉज। इसका दोनों सिरों पर दो एडजस्टेबल स्नैप है, इस तरह दो एडजस्टेबल स्नैप है, इसको हम एडजस्ट करके कोई भी ऑब्जेक्ट हो उसका डायमेंशन को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 62 नंबर क्वेश्चन। 62 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of the key. एक फिगर में एक की का फिगर दिया गया है, ये की का नाम क्या है क्वेश्चन में पूछा गया है। क्या वो सन की है या फिर फिरदर की है या फिर फ्लैट सेडल की है या फिर होलो सेडल की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये जो फिगर में एक जो की दिया गया है इसका नाम होता है फिरदर की। ये जो फिरदर की होता है दिखने के लिए किसी इस तरह के होता है। ये ये जो फिरदर की है इस शाफ्ट में इस तरह के एक स्लॉट कोटा होता है जिसमें दो स्क्रू पॉइंट हो रहता है। इस तरह ये स्क्रू के माध्यम से इस की को एक शाफ्ट के ऊपर फिक्स किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 63 नंबर क्वेश्चन। 63 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which metal is use to clean the slip gauge. कौन सी मेटल स्लिप गॉज को क्लीन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो पहले हम पहला क्वेश्चन में भी डिस्कशन किया था, एक बॉक्स में हम यूज इस्तेमाल करने स्लिप गॉज का इस्तेमाल करने के बाद उसको स्टोरेज करने के लिए इसके पहले हम क्या इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल करते हैं। बट यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया कि which metal to use the slip gauge, बोल तो स्लिप गॉज को क्लीन करने के लिए कौन से पदार्थ का उपयोग किया जाता है। क्या वो वैक्स होता है या फिर केरोसिन होता है या फिर सॉल्युबल ऑयल होता है या फिर कार्बन टेट्रा क्लोराइड होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number D carbon tetra chloride. जब भी हम स्लिप गज का इस्तेमाल करते हैं उसके ऊपर जो हमारा डस्ट पार्टिकल होता है उसमें लग जाता है। ये डस्ट पार्टिकल को हम क्लीन करने के लिए क्रोबिज्म लेदर के साथ कार्बन टेट्राक्लोराइड का इस्तेमाल करके इसको क्लीन किया जाता है। और इसको जब भी हम बॉक्स में पैक करते हैं उसके लिए हम थोड़ा बहुत पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल करते हैं, इसको प्लोटेबल करके इस तरह की स्टोरेज किया जाता है ताकि इसमें कोई भी रस्ट ना लगे। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया question 64 number question. 64 number question में पूछा गया कि what is the method of surface hardening. ये एक सरफेस हार्डनिंग मेथड का फिगर है, इस सरफेस हार्डनिंग का नाम क्या है तो क्वेश्चन में पूछा गया। इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन यहाँ पे दिया गया, पहला ऑप्शन दिया गया नाइट्राइडिंग, बी ऑप्शन में दिया गया केस हार्डनिंग, सी ऑप्शन में दिया गया फ्लेम हार्डनिंग और डी ऑप्शन में दिया गया इंडक्शन हार्डनिंग। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C flame hardening. ये जो सरफेस हार्डनिंग जो पद्धति है इसको हम बोलते हैं फ्लेम हार्डनिंग। इस तरह की दोनों इंडेक्स पर दो फ्लेम है, इस फ्लेम हार्डनिंग के माध्यम से हम कोई भी बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट हो तो उसको हम इजीली उसको हार्डनिंग कर सकते हैं। ये बहुत चीप होता है, ये जो प्रोसेस होता है फ्लेम हार्डनिंग प्रोसेस, ये बहुत कॉस्टली नहीं होता, बहुत चीप होता है। इसको हम इस तरह से ये जो हार्डनिंग प्रोसेस के सहायता से हम कोई भी बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट हो तो इसको ईजिली हम हार्डनिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 65 नंबर क्वेश्चन। 65 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which finishing operation have high degree of dimensional accuracy. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि किस फिनिशिंग प्रक्रिया में डायमेंशन एक्यूरेसी की हाई डिग्री होता है। इसमें एक चार फिनिशिंग ऑपरेशन दिया गया है। ये चार फिनिशिंग ऑपरेशन से कौन सी फिनिशिंग ऑपरेशन का जो फिनिशिंग प्रोसेस होता है, जो सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस होता है, वो हाई डिग्री होता है। क्या वो फाइलिंग प्रोसेस में हाई डिग्री होता है या फिर टर्निंग प्रोसेस में होता है या फिर ग्राइंडिंग प्रोसेस में होता है या फिर लेपिंग प्रोसेस में होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो लेपिंग प्रोसेस होता है उसमें ये जो तीन ऑप्शन से हिसाब से ये जो लेपिंग प्रोसेस है इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा high degree of finishing process हम प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा बहुत हम डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे एक टेबल में कुछ फिनिशिंग जो हमारा जो ऑपरेशन के हिसाब से कौन फिनिशिंग प्रोसेस का वैल्यू भी दिया गया, जो कि हम रफनेस वैल्यू इसको बोलते हैं। जो भी रिमर और फाइन बोरिंग प्रोसेस होता है उसके लिए जो रफनेस वैल्यू हमारा दिया जाता है वो एन फाइव के हिसाब के बराबर होता है और रफ टर्निंग के लिए एन टेन होता है और जनरल टर्न के लिए एन थ्री होता है और लेपिंग और होनिंग के लिए जो हमारा फिनिशिंग प्राप्त होता है वो एन थ्री, लगभग जो एन थ्री होता है वो पॉइंट सिक्स तक होता है। जैसे कि यहाँ में जो हम एक माइक्रोन के हिसाब से देखें तो जो लेपिंग प्रोसेस होता है वो one to ten micro inch के बराबर इसका जो फिनिशिंग प्रोसेस होता है। अगर इसको माइक्रोमीटर के हिसाब से देखें तो zero point zero two five to zero two five four तक इसका फिनिशिंग प्रोसेस हम इससे प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा lapping operation is the correct answer. Next यहाँ पे दिया गया लास्ट क्वेश्चन 66 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which gauge is use to check the accuracy of external thread. तो कौन सी गॉज है जो एक एक्सटर्नल थ्रेड कटा हुआ पदार्थ की एक्सटर्नल थ्रेड को चेक करता है? क्या वो स्नैप गॉज होता है या फिर थ्रेड रिंग गॉज होता है या फिर थ्रेड प्लग गॉज होता है या फिर सेंटर गॉज होता है? तो क्वेश्चन को और एक बार पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया कि बाहरी चूड़ी की सटीकता से जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह की हमारा एक रिंग गॉज होता है, थ्रेडेड रिंग गॉज होता है। ये कोई भी एक्सटर्नल थ्रेड हो उस थ्रेड को एक्यूरेटली चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया था thread ring gauge, option number B यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। कोई भी एक्सटर्नल स्टड हो या फिर कोई डायमीटर सिलिंड्रिकल डायमीटर उसमें एक्सटर्नल थ्रेड कटा हो तो उसको चेक एक्यूरेटली चेक करने के लिए उसका साइज के हिसाब से हम रिंग गज का थ्रेड रिंग गज का इस्तेमाल करते हैं। ये जो थ्रेड रिंग गज होता है उसमें एक्यूरेटली उस थ्रेड को चेकिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सके ताकि हो हमारे चैनल के माध्यम से इस 1000 एमसीक्यू का लाभ भी उठा सके। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। फिर मिलेंगे अगला हमारा टॉपिक, अगला क्लास फिफ्थ में मिलेंगे।